निदे साल ये क्या होता है जी है नमस्कार दोस्तों मैं हुमित कुमार मौर्या और आप देख रहे हैं मौर्या टेक्निकल सपोर्ट यूट्यूब चनल जिसमें आपका बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों जैसा का आप सभी लोग जानते होंगे कि राज्य सरकार के मुख्य तह तीन घटक होते हैं जानी की थ्री कॉंपोनेंट्स होते हैं पहले होते हैं मंत्री जिन्हेंग्लिस में मिनिस्टर कहा जाता है दूसरे होते हैं सच्चीव जिन्हेंग्लिस में सेक्रेटरी कहा जाता है और तीसरे होते हैं कार्यकारी प्रमुख जिन्हेंग्लिस में एक् जो कार्य कारी प्रमुक होते हैं, इनके ऑफिस को नीदे सालय कहा जाता है। जो सचीवाले होता है वो एक प्रकार की स्टाफ एजनसी होती है, यानी कि इसका मुख्य Crime होता है नितियों का निर्धारन करना नीतियाँ बनाना। जबकि जो निदेशालय होता है उसका मुख्य कार्य होता है नीतियों का कर्यानवय करना यानि कि जो नीतियां सच्वालय दोनाई बनाई जाती है या और भी जो नीतियां होती है उसको लागू करवाने का काम निदेशालय का होता है जो निदेसालय होता है वो सचिवालय से अलग इस्तित होता है जानि कि इसके बिंडिंग्स और चीज़े अलग जगा पर होती है लेकिन ये पूरी तरीक से सचिवालय के अधिन काम करता है यानि कि सचिवालय के जो भी आदेश होंगे उसके अनुसार निदेशालय काम करता है निदेशालय के जो प्रमूख होते हैं उनको निदेशक कहा जाता है तो जिस प्रकार से सचिवालय में अलग-अलग विभाग होते हैं उसी प्रकार से निदे सालय में भी अलग अलग विभाग होते हैं और ये विभाग जो होते हैं निदे सालय के वो सचिवालय के विभ्यागों के आधार पर ही काम करते हैं यानि कि सचिवालय के जो भाग होते हैं, वो नीतियों का निधान कर देते हैं, नीतिया बना देते हैं, और नीतियों करने का काम निदेसालय का होता है, उनको भागों का होता है, निदेसालय में जो भाग होते हैं, वो लगभग अधिकतर जो भाग होते हैं, वो सचिवालय के तकनीकी सहायता प्रदान करता है ठीक है और इसकी एक और खास बात यह है कि यह जिलास्तर पर जो काम हो रहे होते हैं जिमानली ये सचवालय ने कोई नीती बना दी और वो नीतिया जिरास्तार पर किस तरीके से लागू हो रही है क्या दिकते आ रही है इस पर भी निदेसालय जो है वो नजर बनाये रखता है और अधिकारियों से संपर्क करके ये सारी चीज़ समझने की कोशिस करता है देखता वीडियो में इतना ही उमीद है आपको वीडियोच पसंद या पर पत्रगाई हो तो छी फॉक्त बारे करें